साथियों हमारी भारत भूमी को हर कालखंड में देश की बिलक्षन बेटियों ने गवरोव से भर दिया है सावित्रिबाई फुले जी और रानी वेलू नाचियार जी देश की ऐसी ही दो विभूतिया है उनका व्यत्तित्व ऐसे प्रकास तंब की तरह है जो हर यूग में नारी शक्ति को आगे भढ़ाने का मार्ग दिखाता रहेगा आज से कुछी दिनों बाद तीन जन्वरी को हम सभी इन दोनों की जन्मेजेंती मनाएंगे सावित्रिबाई फुले जी का नाम आते ही सबसे पहले शिक्षा और समाज सुधार के ख्षेत्र में उनका योगदान हमारे सामने आता है वे हमेशा महिलाओं और वन्चीतों की शिक्षा के लिए जोड़दार तरीके से आवाज उठाती रही वे अपने समय से बहुत आगे थी और उन गलत प्रथाओं के विरोध में हमेशा मुखर रही शिक्षा से समाज के ससक्ति करन पर उनका घहरा विश्वास था मात्मा फुले जी के साथ मिलकर उन्होंने बेटियों के लिए कई स्कूर शुरू किये उनकी कविताएं लोगों में जागुरुकता बढ़ाने और आत्मी स्वास भरने वाली होती थी लोगों से हमेशा उनका यह आग्रह रहा कि वे जरूरत में एक दूसरे की मदद करें और प्रकृति के साथ भी सम्रस्ता से रहें पर कितनी दायालू थी इसे शब्दों में नहीं समेटा जा सकता जब महराष्टर में अकाल पड़ा तो सावीत्रिबायों और महात्मा फुले ने जरूरत मंदों की मदद कलिए अपने घरों के दरवाजे खूल दिये सामाजे ग्नाय का ऐसा उधारण विरले ही देखने को मिलता है जब वहाँ प्लेक का भई व्याप्त था तो उन्होंने खुद को लोगों की स्यवा में जोंक दिया इस दोरान वे खुद इस विमारी की चपेट में आ गई मानवता को समर्पित उनका जीवन आज भी हम सभी को प्रेडित कर रहा है साथ्यों विदेशी साथन के खिलाब संगर्श करने वाली देश की कई महान विभीत्यों में से एक नाम रानी वेलू नाचियार का भी है अंगरिजों के खिलाब रानी वेलू नाचियार जिस बाधूर से लड़ी और जो पराक्रम दिखाया वो बहुत ही प्रेडित करने वाला है अंगरिजों ने शीवगंगा सामराज्य पर हमले के दोरान उनके पती की हत्या कर दे थी जो वहां के राजा थे रानी वेलू नाचियार और उनकी बेटी किसी तरह दुस्मानों से बच निकली थी वे संगर्धन बनाने और मरूद ब्रदर्स यानि अपने कमांडरों के साथ सेना तयार करने में कई सालों तक जुटी रही उन्होंने पूरी तैयारी के साथ आंगरी जो की खलाब युद्ध शुरू किया और बहुत हिम्मत और संकल प्रशक्ति के जाथ लड़ाई लड़ी रानी वेलू नचियार का नाम उन लोगों में शामिल है जिनोंने अपनी सेना में पहली बार ओल विमेन गुरुप बनाये था मैं दोनों बिरांगनाओं को सद्धा सुमन अर्पित करता हूँ